नमस्कार, स्वागत है आपका एक और फ्रेश वीडियो में। देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Khabar Aap Tak। बात करते हैं भारत का पाकिस्तान को दिए गए मुंह तोड़ जवाब के बाद 24 घंटे हो चुके हैं और 24 घंटों में 24 बड़ी बातें बता दें। आपको बता दें कि पुलवामा आतंकी हमले का बदला लेने के लिए 26 फरवरी 2019 की सुबह साढ़े तीन बजे भारतीय वायुसेना के फाइटर जेट पाकिस्तान की सीमा में घुसे और वहां जाकर के आतंकियों के टेरर कैंपों को नष्ट करके फिर से भारत में आ गए। उसके बाद 24 घंटे गुजर चुके हैं और 24 घंटों में क्या 24 बड़ी बातें भारत में हुई है वो आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। सबसे पहली बार बड़ी खबर की बात करें तो आपको बता दें कि मंगलवार के सूर्य की पहली किरण के साथ ही उगने से पहले बड़ी कार्रवाई करते हुए भारतीय वायुसेना ने पाकिस्तान स्थित आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद के सबसे बड़े शिविर में हमला बोला। उसके बाद 300 से ज्यादा आतंकवादियों को मार गिराया गया और पाकिस्तान ने उन आतंकवादियों को उनकी सुरक्षा के लिए शिविर में भेजा था, लेकिन करीब 20 मिनट के चले इस ऑपरेशन में 300 आतंकवादियों को नेस्त नाबूद कर दिया गया। दूसरी बड़ी खबर बता दें, सरकार ने कहा है कि हमला किसी सैन्य ठिकाने पर नहीं किया गया है बल्कि आतंकवादी ठिकानों पर किया गया है, यानी कि भारतीय सीमा ने किसी पाकिस्तान के सैनिक चौकी पर हमला नहीं किया है, केवल पाकिस्तान के आतंकी टेरर कैंपों पर हमला किया है। इसलिए किसी भी प्रकार से इंटरनेशनल गाइडलाइंस का इसमें नहीं तोड़ा गया है। तीसरी बड़ी बात बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हमले के बाद पहली टिप्पणी राजस्थान के चूरू में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कही कि देश सुरक्षित हाथों में है और मैं देश से ऊपर मेरे लिए कुछ नहीं है, देश को नहीं झुकने दूंगा और देश को नहीं मिटने दूंगा। चौथी बड़ी बात बता दें, ठोस खुफिया जानकारी के आधार पर भारतीय वायुसेना द्वारा किए गए हवाई हमलों का ब्यौरा देते हुए विदेश सचिव विजय गोखले ने संवाददाता सम्मेलन में कहा है कि ठोस खुफिया जानकारी मिली थी और जैश ए मोहम्मद पुलवामा हमले के बाद भारत के अन्य आत्मघाती हमले करने की साजिश रच रहा था, इसलिए इस प्रकार की कार्रवाई करना बहुत ज़्यादा जरूरी था। आपको बता दें कि पुलवामा में 40 जवानों की शहादत भी एक फिदायीन हमले की वजह से ही हुई है। अगली बड़ी बात की तरफ बढ़े तो विजय गोखले ने दोपहर संवाददाता सम्मेलन में कहा कि ठोस खुफिया जानकारी के बाद हमें उन्होंने यह हमला अत्यंत आवश्यक था और खुफिया जानकारी के आधार पर तड़के ही चलाए गए अभियान के अंदर भारतीय वायुसेना को सफलता मिली है। अगली खबर बता दें, सूत्रों ने कहा कि इस संदर्भ में पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा प्रांत स्थित शहर का जो नियंत्रण रेखा से करीब 80 किलोमीटर दूर एटाबाद के नजदीक स्थित है, जहां पर अमेरिकी बलों ने 2011 में अलकायदा के सरगना ओसामा बिन लादेन को ढेर किया था, उसी जगह पर भारतीय वायुसेना ने भी ऑपरेशन करके 300 से ज्यादा आतंकवादियों को मार गिराया है। अगली बड़ी बात बता दें, सूत्रों ने कहा है कि वायुसेना के विमानों में आतंकी शिविरों को बर्बाद करने के लिए 1000 किलो बम का उपयोग किया गया और युद्धक विमान अभियान से वायुसेना से उड़ान भरी थी। इसके बाद यहाँ पर जाकर के ये ऑपरेशन किया गया। अगली बड़ी बात बताएं, विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने मंगलवार को अपने अमेरिकी, चीनी, सिंगापुर, बांग्लादेशी और अफगानिस्तान समकक्षों से बात की और उन्हें पाकिस्तान में जैश ए मोहम्मद के आतंकी प्रशिक्षण अड्डों पर किए गए ऑपरेशन के बारे में जानकारी दी। अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पोम्पियो से फोन पर बात की गई। बातचीत में स्वराज ने उन्हें हमले के पीछे का कारण समझाया और बताया कि खासतौर पर निशाना जैश ए मोहम्मद का अड्डा था।
उसके बाद अगली बड़ी बात खबर बता दें, सूत्रों ने बताया कि चीन विदेश मंत्री वांग यी या ये से भी बात हुई है और एहतियात के तौर पर आत्मरक्षा के लिए किए गए असैनिक हमलों के बारे में जानकारी दी गई है। उन्होंने बताया कि स्वराज ने हमले के लेकर सिंगापुर, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के समकक्षों से बात की है। इसके साथ ही विजय गोखले ने रूस, चीन, फ्रांस, ब्रिटेन समेत अन्य सभी देशों को इसकी सूचना दे दी गई है। सरकारी सूत्रों के अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रात भर जाकर पूरे अभियान पर नजर रखे हुए थे, तभी आराम करने गए जब सभी लड़ाकू विमान पायलट सुरक्षित भारतीय सीमा में लौट आए। आपको बता दें कि सर्जिकल स्ट्राइक के समय भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूरी रात इस पर नजर बना हुए थे। अगली बड़ी खबर बता दें, पाकिस्तान के अंदर बालाकोट में भारतीय हवाई हमले के कुछ घंटे बाद राष्ट्रीय सुरक्षा समिति एनएससी की एक विशेष बैठक में प्रधानमंत्री इमरान खान ने सशस्त्र बलों और पाकिस्तान के लोगों को किसी भी स्थिति का सामना करने के लिए तैयार रहने के लिए कहा है। पाकिस्तान को आशंका है कि भारत इस पर और कार्रवाई कर सकता है। अगली बड़ी बात बताएं, प्रधानमंत्री सेना पाकिस्तानी सेना ने इस बात की पुष्टि की है कि मंगलवार तड़के भारतीय लड़ाकू जेट विमान एक अभियान के तहत सीमा में घुसे और चार बम गिराए। पाक सेना ने इससे यह कहकर इसका महत्व कम करने की कोशिश की। भारतीय हमले को नाकाम कर दिया गया और वापस जाते समय विमानों में अपने बम गिरा दिए। अगली बड़ी बात बताएं, पाकिस्तान सेना के प्रवक्ता मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कहा है कि वह अपने जवाब से भारत को चौंका देगा और यह राजनयिक, राजनीतिक और सैन्य सहित हर क्षेत्र में होगा। गफूर ने कहा, पाकिस्तान प्रधानमंत्री इमरान खान ने सेना तथा लोगों से कहा है कि वे किसी भी संभावित परिस्थिति के लिए तैयार रहें। समय आ गया है जब हम भारत के बीच जवाब का इंतजार करें, यानी कि पाकिस्तान इसका रिफ्लेक्शन कर सकता है। सूत्रों के अनुसार खबर निकल करके आ रही है कि जैश ए मोहम्मद ने अनेक प्रशिक्षु आतंकवादियों, उनके प्रशिक्षकों और उनके अन्य जुड़े बालाकोट शहरों में 20 किलोमीटर स्थित शिविर में भेज दिया है, जहां से 500 से 700 लोग ठहर सकते हैं। यानी कि उसके बहुत सारे आतंकवादी अभी भी बालाकोट के कई सारे एरिया में छुपे हुए हैं। सूत्रों के सूत्रों ने बताया कि शिविर में कम से कम आतंकवादी और 25 से 27 प्रशिक्षक थे। गोखले के बयान पढ़ते हुए कहा कि आम लोगों की मौजूदगी से काफी दूर बालाकोट के घने जंगलों में पहाड़ी पर स्थित आतंकी शिविर का नाश किया गया है। बात करते हैं अगली बड़ी बात की। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी कि आरएस के प्रमुख मोहन भागवत ने मंगलवार को कहा कि जैश ए मोहम्मद के आतंकवादी प्रशिक्षण ठिकानों पर भारतीय वायुसेना ने हवाई हमले पुलवामा शहीद हुए जवानों की शहादत का बदला दिया है और साथ ही उनको श्रद्धांजलि दी। जैश ए मोहम्मद ने जम्मू कश्मीर में पुलवामा सीआरपीएफ जवानों के चौदह फरवरी को करते हुए आत्मघाती विस्फोट में शहीद कर दिया था। बता अगली बड़ी खबर, भारतीय सेना ने सीमा पार से पाकिस्तानी गोलीबारी का करारा जवाब देते हुए जम्मू कश्मीर में नियंत्रण रेखा के ऊपर पाकिस्तान की पांच चौकियां ध्वस्त कर दी हैं। पाकिस्तानी सैनिकों ने ग्रामीणों के कवच बना करके वहां से कई सारे मोर्टार भी दागने की कोशिश की है। भारतीय सेना ने आम नागरिकों की बस्तियों से अलग पाकिस्तानी चौकियों को निशाना बनाया है। इसके कारण बड़ी संख्या में पाकिस्तानी सैनिक हताहत हुए हैं। पुलवामा हमले में शहीद सीआरपीएफ जवानों के परिजनों ने कहा कि हवा हमले हवाई हमले से उन्हें कुछ शांति मिली है, लेकिन आतंकवाद के खतरे को एक बार और हमेशा के लिए समाप्त करने की मांग शहीद के घर वालों ने की है। हवाई हमले के बाद देश भर में उत्साहित लोग सड़कों पर आ गए और अपनी खुशी का इजहार किया। हरियाणा, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ की विधानसभा में वायुसेना की कार्रवाई की तारीफ करते हुए प्रस्ताव पारित किए गए। पलटवार की संभावना को देखते हुए भारतीय सरकार ने सभी सुरक्षा एजेंसी और सुरक्षा बलों और सेना के तीनों विंगों को अलर्ट पर रखा है। आतंकवादियों पर एयर स्ट्राइक के बाद pm modi की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय बैठक की गई, जिसमें आगे की रणनीति पर विचार किया गया है। अगली बड़ी खबर बताएं, विदेश सचिव विजय गोखले ने सभी देशों के राजनयिकों को इस कार्रवाई की जानकारी दी और इसके साथ ही नॉन मिलिट्री ऑपरेशन बताया। भारत सरकार ने कहा कि कार्रवाई सिर्फ आतंकवादियों के खिलाफ थी, न कि पाकिस्तान और वहां के नागरिकों के खिलाफ। इस हवाई हमले में न सिर्फ भारत से बल्कि दुनिया भर से अलग अलग तरह की प्रतिक्रिया देखने को मिल रही है। इसके साथ ही बॉलीवुड, खेल जगत और तमाम भारत की सेलिब्रिटियां अपने अपने ढंग से इसका बयान दे रही है। पहुंचेंगे इसी तमाम अपडेट जानकारी चैनल से जुड़ी और देखते रहिए Khabar Aap Tak. धन्यवाद।